हेलो, मेरा नाम सचिन है और हम आपके साथ पढ़ने जा रहे हैं क्लास एट का चैप्टर नंबर थ्री है और जिसका नाम है square and square root और ये एक introduction वीडियो है, लेकिन यहाँ लिखा हुआ है क्लास एट के लिए, बट इसका मतलब ये नहीं है कि ये सिर्फ क्लास एट के लोग ही पढ़ेंगे, सब लोग पढ़ सकते हैं, कोई भी पढ़ सकता है। तो चलिए पढ़ते हैं। तो आ जाओ भाई, जानते हैं square और square root क्या होता है। ठीक है, तो सबसे पहले हम जानेंगे square क्या होता है। ठीक है, तो लिख लेते हैं square. ठीक है, square. तो सबसे पहले जानेंगे square. जैसे कि हमने कोई नंबर ले लिया पहले टू और इसके ऊपर हमने लगा दिया पावर में टू, और दूसरा कोई नंबर ले लिया थ्री, इसके भी पावर में हमने लगा दिया टू, और इसके अलावा कोई नंबर ले लिया फोर, उसके भी पावर में लगा दिया टू। इसके अलावा कोई और नंबर ले लिया ले लिया जैसे कि कोई डेसिमल नंबर इस बार ले लेते हैं। जैसे कि अगर हमने ले लिया वन पॉइंट वन और कोई और भी डेसिमल नंबर ले लिया वन पॉइंट टू, ठीक है, और सभी के ऊपर हमने लगा दिया पावर में टू, ठीक है, सभी के ऊपर हमने पावर में लगा दिया टू, ठीक है। तो ये है, इसको हम पढ़ेंगे two square, three square, four square, one point one square और वन पॉइंट टू square. इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब ये हुआ टू को हम मल्टीप्लाई करेंगे टू टाइम उसी नंबर्स में। इसका मतलब क्या होता है? square का मतलब होता है टू का square का क्या मतलब? Two into two, two power two. Three into two का मतलब थ्री को टू टाइम मल्टीप्लाई करेंगे। फोर पावर टू का मतलब फोर को उसी में मल्टीप्लाई करेंगे, वन पॉइंट वन को हम मल्टीप्लाई करेंगे उसी सेम नंबर्स में, ठीक है, और वन पॉइंट टू को हम मल्टीप्लाई करेंगे सेम उसी नंबर्स में। और इसके बाद ये जो आंसर इसका आएगा ये होगा इसका square, ठीक है। तो टू का square होगा टू इंटू टू, टू का square मतलब टू इंटू टू मतलब टू का square मतलब फोर, थ्री का square मतलब नाइन और फोर का square मतलब सिक्सटीन, फोर का square मतलब सिक्सटीन और वन पॉइंट वन का square मतलब वन पॉइंट टू वन और वन पॉइंट टू का square का मतलब वन पॉइंट फोर फोर, ठीक है। तो ये होता है square. टू का square फोर, थ्री का square नाइन, फोर का square सिक्सटीन और वन पॉइंट वन का square वन पॉइंट टू वन और वन पॉइंट टू का square वन पॉइंट फोर फोर, ठीक है। तो square का क्या मतलब होता है, किसी भी नंबर्स को उसी सेम नंबर्स में मल्टीप्लाई कर देने से हमें उस नंबर का square मिल जाता है। जैसे टू का square हमें निकालना था तो टू को हमने उसी नंबर्स में मल्टीप्लाई कर दिया तो इसके बाद जो आंसर आया हमें मिला फोर। तो ये किसका square है, टू का square क्या है, फोर। तो ये होता है square. बात तो समझ में आया होगा, भेजा में तो घुसा होगा। तो अब समझते हैं हम square root क्या होता है। अब तो इतने को हम मिटा देते हैं, ठीक है, जल्दी से, और square को बढ़ा के लिख लेते हैं square root, क्योंकि अब हमें यही पढ़ना है, ठीक है। अब square root पढ़ेंगे तो रूट का सिंबल तो आपको पता होगा, ये जो है ये, ये है रूट का सिंबल, इसे हम बोलते हैं रूट, ठीक है, इसे हम बोलते हैं रूट, ये है रूट का सिंबल, ठीक है। और इसी रूट के सिंबल को किसी भी नंबर्स के ऊपर जिसका हमने square किया था, हमने इन सभी का square किया था ना, तब ये आंसर आया है, जिसका हमने square किया था उसके ऊपर हम ऐसे उड़ा देंगे, ठीक है, हमने उड़ा दिया, ठीक है, 1.21 के ऊपर भी उड़ा दिया, 1.44 के ऊपर भी हमने उड़ा दिया। तो ये क्या हो गया, ये हो गया under root four, under root nine, under root sixteen, under root one point two one, under root one point four four. तो ये हो गया फोर का square root क्या होगा? ये फोर का square root वही नंबर होगा जिस नंबर का हमने square किया था, ठीक है। तो ये जो फोर था ये किस नंबर का square था? ये था टू का square, ठीक है। ये था फोर किसका square था? टू का square था, और इसके ऊपर हमने रूट लगा दिया था, ठीक है। इसके हमने रू इसके ऊपर हमने रूट लगा दिया था टोपी पहना के, ठीक है। तो ये हो चुका था अंडर रूट फोर, ठीक है, या तो रूट फोर, ठीक है, यही बोल सकते हैं। तो ये किसका रूट है? टू का रूट है, ठीक है, क्योंकि क्योंकि हमने टू का ही square किया था ना, और जो आंसर आया था उसी को हमने टोपी पहना दिया, रूट वाली टोपी। तो ये जो है जिसका भी रूट होगा ये उसका होगा square, ठीक है, जो ये जिसका square था उसी का रूट होगा, ठीक है। अब अंडर रूट नाइन, ये अंडर रूट नाइन किसका square था? अंडर रूट नाइन लिखा हुआ है ना, इसमें से ये जो नाइन है, नाइन किसका square था? थ्री का square ना। तो अंडर रूट नाइन का अंडर रूट नाइन का रूट क्या होगा? थ्री। ये किसका square था? सिक्सटीन किसका square था? फोर का, है ना। तो सिक्सटीन का रूट क्या होगा? फोर। और वन पॉइंट टू वन ये किसका square था? ये square था वन पॉइंट वन का, ये था वन पॉइंट वन का square, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा? ये किसका रूट है? वन पॉइंट वन का, ठीक है। इसका इसका <clears throat> रूट किया तो इसका आंसर क्या आया? वन पॉइंट वन। और इसी तरीके से ये है वन पॉइंट टू का, ठीक है। अंडर रूट 1.44 को जब हम सॉल्व करेंगे तो हमें मिलेगा 1.2, ठीक है। तो इसी तरीके से किसी भी नंबर, मतलब किसी भी नंबर नहीं, ऐसा नंबर जिसका square हो सके, ठीक है, उसी नंबर को अगर हम, ऐसा नंबर जिसका square हो सके उसी नंबर को अगर हम अगर हम रूट के अंदर रख देंगे तो वो हो जाएगा square root, ठीक है। तो जैसे सिक्सटी फोर, सिक्सटी फोर और सिक्सटी फोर किसका square है? सिक्सटी फोर किसका square है? एट का square है ना।
एट का square है, सिक्सटी फोर है एट का square, एट का square मतलब eight into eight equal to sixty four है ना, आठ अट्ठा चौंसठ होता है, ठीक है। तो सिक्सटी फोर किसका square है, एट का। इसका मतलब यह है कि अगर इसको हम टोपी पहनाएंगे रूट वाली तो ये हो जाएगा सॉल्व, ठीक है। तो सिक्सटी फोर किसका रूट है, एट का, ठीक है। तो बात समझ में आ गया होगा कि square root क्या होता है, ठीक है। तो अब जानते हैं square से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट के बारे में, ठीक है। तो यहां थ्री पॉइंट्स दिए गए हैं। पहला वाला लिखा है square of even numbers are always even. इसका मतलब है कि किसी भी इवन नंबर्स का अगर हम square करेंगे तो जो आंसर मिलेगा वो भी इवन नंबर्स ही होगा, ठीक है। तो कैसे देखते हैं, ये पहला वाला पॉइंट है ना, इसने बोला है इवन नंबर को अगर square करेंगे तो हमें आंसर में इवन नंबर ही मिलेगा, ठीक है। तो ले लेते हैं कोई इवन नंबर्स, ले लिया एट, ठीक है। तो एट का square करेंगे तो फिर हमें ए, ए एक इवन नंबर ही मिलेगा, एट एट या सिक्सटी फोर, ठीक है। तो एट एक इवन नंबर है, ये जो सिक्सटी फोर आंसर आया है इसका सिक्सटी फोर भी एक इवन नंबर है, ठीक है। इसके अलावा कोई और नंबर्स ले लेते हैं, जैसे कि, जैसे कि हमने ले लिया, आ, फोर ले लेते हैं। फोर एक इवन नंबर है, इसका अगर हम square करेंगे तो फिर भी हमें एक इवन नंबर मिलेगा, ठीक है। फोर फोर जा कितना होता है, सिक्सटीन, ठीक है। अगर हमने कोई नंबर्स ले लिया, एक इवन नंबर्स ही लेना है ना, हमने ले लिया सिक्स, सिक्स एक इवन नंबर है तो सिक्स का जो आंसर आता है थर्टी सिक्स आता है, ठीक है। तो सिक्स का एक इवन नंबर है, सिक्स का जो square है ये भी एक इवन नंबर ही आया हुआ है। तो इसका मतलब क्या हुआ, square of even numbers are always even, पहली कंडीशन ये है, ठीक है। अब दूसरी कंडीशन की तरफ चलते हैं, ये वाले की तरफ, ठीक है। दूसरे वाला, दूसरा वाला क्या बोला है, square of any odd number always odd number, ठीक है भैया, यही बोला square of odd number are always odd. तो किसी भी ऑड नंबर, ऑड नंबर पता है क्या होता है, जो टू से डिवाइड नहीं होता है, और इवन नंबर वो होता है जो टू से डिवाइड हो जाता है, ठीक है। तो हमें ऑड नंबर पढ़ना है जो टू से डिवाइड नहीं होता। तो टू से क्या नहीं डिवाइड होता, टू से डिवाइड नहीं होता है थ्री, थ्री एक ऑड नंबर है, और थ्री का अगर हम square निकालेंगे तो हमें थ्री का square क्या हो जाएगा, नाइन हो जाएगा। तो square of any odd number always odd, ठीक है, square of odd number always odd. Three का square ऑड, थ्री एक ऑड नंबर है, यहां लिख लेते हैं भाई, ले लेते हैं फाइव, फाइव एक ऑड नंबर है, फाइव का square ट्वेंटी फाइव, सेवन एक ऑड नंबर है, सेवन का square forty nine, forty nine भी एक ऑड नंबर मिला हमें, ट्वेंटी फाइव भी एक ऑड नंबर मिला, ठीक है। तो ऑड नंबर को अगर हम square करेंगे तो हमें ऑड नंबर ही मिलेगा, ठीक है। तो दोनों कंडीशन पढ़ लिया, ठीक है। अब तीसरी कंडीशन पढ़ लेते हैं। ये क्या है, इसने बोला है कि कोई भी नंबर हो, चाहे वह ऑड हो चाहे वह इवन हो, अगर वह निगेटिव में है या तो पॉजिटिव में है तो उसका जो आंसर आएगा वो हमेशा पॉजिटिव में ही आएगा, ठीक है। यहां बोला है square of any negative और पॉजिटिव नंबर ऑलवेज पॉजिटिव, ठीक है। square ऑफ किसी भी square, किसी भी नंबर के, किसी भी नंबर के, किसी भी, कोई भी नंबर हो, इस वो अगर निगेटिव में है या तो पॉजिटिव में है, उसका आंसर आएगा हमेशा पॉजिटिव में। अगर मान लीजिए हमने माइन निगेटिव में टू ले लिया तो इसका जो square होगा हमेशा पॉजिटिव में आएगा। टू का square, निगेटिव टू का square टू टू ज़ा फोर पॉजिटिव में आएगा। अगर पॉजिटिव टू रहेगा फिर भी पॉजिटिव में आएगा। निगेटिव थ्री ले लिया, इसका square नाइन हमेशा पॉजिटिव में आएगा, ठीक है। कोई भी नंबर हो, कोई भी नंबर हो, चाहे वह नेगेटिव में हो चाहे वह पॉजिटिव में हो, चाहे वह ऑड हो चाहे वह इवन हो, उसका square हमेशा पॉजिटिव में आएगा, ठीक है। square, square हमेशा पॉजिटिव में आएगा। तो नाइन, नेगेटिव नाइन का square पॉजिटिव में आएगा, एटी वन पॉजिटिव नाइन का square हमेशा एटी वन पॉजिटिव में ही आएगा, ठीक है। तो ये कंडीशन तो समझ लिया। अब हम जानेंगे परफेक्ट square का होता है, ठीक है। तो ऐसा नंबर जिसका square root बनाने में नानी याद नहीं आए वो होता है परफेक्ट square. और इसके अलावा ऐसा नंबर्स जिसका square root बनाने में नानी याद आ जाए उसे बोलते हैं नॉट परफेक्ट square, ठीक है। तो जैसे कि अगर हमने कोई नंबर ले लिया 49 और 49 का रूट बन सकता है, ठीक है, 49 का रूट बन सकता है। और ये square किसका था, सेवन का, ठीक है। और कोई नंबर्स ले लिया 64 और 64 का रूट बन सकता है। और ये किसका square था? एट का। तो हम कह सकते हैं कि 49 क्या है? एक परफेक्ट square है। और 64 को भी हम कह सकते हैं कि यह एक परफेक्ट square है, क्योंकि इसको square बनाने में, परफेक्ट square बनाने में नानी याद नहीं आई। ठीक है, तो ये क्या है? एक परफेक्ट square है। इसके अलावा कोई और नंबर्स ले लेते हैं, जैसे कोई डेसिमल नंबर। ठीक है, ले लिया हमने 1.21, इसका हम रूट बना सकते हैं। ठीक है, square root बना सकते हैं। तो ये है एक परफेक्ट square. किसका? ये है परफेक्ट square. ठीक है, तो इसका आंसर क्या होगा? 1.1। ये भी है एक परफेक्ट square. परफेक्ट square वह होता है जिसका रूट आसानी से बन सकता है। ठीक है, इसके अलावा जैसे कि हमने कोई नंबर्स ले लिया, जैसे 1.44, ठीक है, तो ये है एक परफेक्ट square, क्योंकि ये square root बन जा रहा है। ठीक है, ये किसका है? 1.2 का। ठीक है, तो अभी तो हमने जान लिया कि परफेक्ट square क्या होता है। अब कुछ ऐसे नंबर्स को जानते हैं जिसका परफेक्ट square नहीं बन रहा है। ठीक है, तो इसको देते हैं मिटा। अब देखते हैं कि कोई ऐसा नंबर जिसका परफेक्ट square नहीं बन रहा हो। ठीक है, आ, जैसे कि 180 ले लेते हैं। ठीक है, 180 और 180 का परफेक्ट square नहीं बन सकता, इसे हम रूट में नहीं रख सकते। ठीक है, मान लीजिए रूट में हमने रख दिया, ठीक है, नहीं रखेंगे भैया। ठीक है, अब ये परफेक्ट square नहीं बन सकता, क्यों? क्योंकि इसका पेयर्स ही नहीं बनेगा। अगर हम इसका प्राइम फैक्टराइजेशन करेंगे तो सबसे पहले 180 का प्राइम फैक्टराइजेशन कर लेते हैं। ठीक है, तो ये है टू नाइन ज़ा एटीन, नब्बे दूनी पैंतालीस दूना, और थ्री थ्री पंद्रह तीन पैंतालीस, थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन और फाइव वन जा फाइव। ठीक है, तो अब इसको हमने प्राइम फैक्टर कर लिया, तो यहाँ क्या मिल रहा है? टू इंटू टू थ्री इंटू थ्री और यहाँ बन रहा है फाइव। तो यहाँ तो है टू का पेयर बन गया, थ्री का पेयर बन गया, लेकिन यहाँ फाइव जो है फाइव का पेयर बन नहीं रहा है। तो इस तरीके से ये परफेक्ट square 180 का नहीं हो सकता। ठीक है, अब आई मुद्दे की बात, बात समझ में आई हो तो वीडियो लाइक करिए और चैनल सब्सक्राइब। बाय।